हेलो दोस्तों, RKMixEntertainment चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको फरवरी 2021 में आने वाले सारे त्यौहार, जयंती या कब क्या चीज है वो सारी तिथियां वगैरह, एकादशी कब है, द्वादशी कब है, एकम कब है, द्वितीय कब है, नवमी कब है, दसवीं कब है, ये सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं दोस्तों अच्छे से। अगर दोस्तों इस वीडियो के बाद यदि आपका कोई डाउट रह जाता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ लें इससे रिलेटेड इन चीज़ों से। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों दोस्तों सबसे पहले तो मैं बता दूं ये जो महीना है ये विक्रमी संवत 2077 है फरवरी का जो है, और माघ कृष्ण 4 से फाल्गुन कृष्ण 1 तक है। राष्ट्रीय शाके 1942 माघे मास 12 से फाल्गुन मास 9 तक है। और जैन जो समुदाय होता है, जैन जो धर्म होता है, उसमें जैन संवत 2547 है। माघ कृष्ण 4 से फाल्गुन कृष्ण 1 तक है। और इस्लामी हिजरी 1442 है। जमादिल आखिर 18 से रजब 15 तक। तो ये तो मैंने आपको बता दिया कौन सा है। अब मैं बता देता हूँ मोटा मोटा जो व्रत पर्व और जयंती है वो 7 तारीख की हमारी छठ तिला एकादशी व्रत है स्मार्त। 8 की भी छठ तिला एकादशी व्रत है वैष्णव, श्री शीतलनाथ जी जन्म दिवस है 8 तारीख का। तो 7 का तो हमारा रविवार है और 8 का हमारा सोमवार पड़ रहा है दोस्तों। उसके बाद 9 तारीख का प्रदोष व्रत है मंगलवार का। 10 का भगवान ऋषि ऋषभ देव जी निर्वाण दिवस मासिक शिवरात्रि है। 10 का हमारा पड़ रहा है बुधवार। मौनी अमावस है 11 की, देव पितृकार्य अमावस है 11 का, 11 का गुरुवार पड़ रहा है दोस्तों। उसके बाद 12 का गुप्त नवरात्र प्रारंभ और कुंभ संक्रांति है। 12 का हमारा पड़ रहा है दोस्तों शुक्रवार। 14 का श्री विमल नाथ जी जन्म दिवस, 14 का ये हमारा है रविवार। 15 का गणेश चतुर्थी महीने वाली सोमवार की है। 16 की बसंत पंचमी और सरस्वती पूजा है मंगलवार की। 19 की नर्मदा जयंती, दुर्गा अष्टमी मासिक, शिवाजी जयंती तारीख अनुसार और भीष्माष्टमी 19 की है ये, 19 का शुक्रवार है। 21 का महानंदा नवमी और रोहिणी व्रत है 21 का, 21 का रविवार है। 23 की जय जया एकादशी व्रत है 23 का मंगलवार का। 24 का प्रदोष व्रत है बुधवार का। 25 का गुरु हर राय जयंती है 25 की, ये गुरुवार की है 25 की, और 24 का बुधवार था। और 26 की हजरत अली जयंती शुक्रवार की है दोस्तों। 27 की गुरु रविदास जयंती, पूर्णिमा, ललिता जयंती और माघ स्नान पूर्ण, ये हमारी 27 की है शनिवार की। 28 का ये महीना होता है फरवरी, ठीक है दोस्तों। और अमृतवाणी 3 बता देता हूं मैं आपको।
ये है सफल जीवन का मार्ग कर्म है तथा उन्नति का मार्ग ज्ञान है। कर्म से वातावरण मिलता है, ज्ञान से संस्कार बनते हैं, इसलिए दोनों का अनु, अनुकरण साथ साथ करें। मतलब हमें अगर सफल जीवन पाना है तो कर्म करने हैं और उन्नति का मार्ग ज्ञान है, ज्ञान प्राप्ति करनी है। अगर उन्नति चाहते हैं तो ज्ञान की प्राप्ति करनी है। और दोस्तों, कर्म से हमें जो वातावरण भी मिलते हैं, संस्कार मिलते हैं दोस्तों ज्ञान से, और इसलिए दोनों एक साथ हमें यूज करना जरूरी है या पाने जरूरी हैं दोस्तों। और बहुत अधिक देने से उदारता सिद्ध नहीं होती, आवश्यकता के समय सहायता देना ही उदारता है। मतलब ये जरूर नहीं है हम पैसे दें या एक करोड़ रुपए दें, एक लाख रुपए दें तभी हमारी उदारता साबित हो गई, नहीं दोस्तों। अगर किसी को खाने की कमी है, खाने की आवश्यकता है तो उसे खाना दे दिया, वो हमारी उदारता मानी जाएगी उस पैसे के मुकाबले। या किसी को जिस चीज़ की जरूरत है वो दे दी, जिस चीज़, जिस बंदे को जिस चीज़ की जब सहायता की जरूरत है, जिस किसी भी चीज़ की, तब हमने वो प्रोवाइड करवाई है, तब हमारी उदारता मानी जाएगी, ना कि हम पैसे से या ज़्यादा पैसे देकर ही हम उसको उदारता मानी जाएगी। या एक और है, जिस प्रकार जंग लोहे से उत्पन्न होते हुए भी पैदा हुए लोहे को खा जाता है, वैसे ही पापी व्यक्ति के अपने ही कर्म उसे दुर्गति की ओर ले जाते हैं। मतलब जैसे जंग होता है, वो किसी लोहे की चीज पर अगर जंग लग जाए, लोहे ने ही उसे उत्पन्न किया है, लेकिन अगर उस पर वो लग गया तो वो उस लोहे की चीज को ही खा जाएगा, खराब कर देगा। कहने का मतलब ऐसे ही जो पापी व्यक्ति होता है, उसके जो बुरे विचार या बुरे कर्म होते हैं, उसकी वजह से वो आदमी जो होता है वो पतन की ओर चला जाता है, उसका नाश होने की तरफ वो चला जाता है। दोस्तों दोस्तों अब मैं आपको तिथियां बता देता हूँ। एक तारीख की चतुर्थी है, एक तारीख सोमवार से स्टार्ट हो रहा है। दो तारीख की पंचमी, तीन की छठी, चार की सप्तमी, पांच की अष्टमी, छह की नवमी और दसवीं एक साथ है, सात की एकादशी, आठ की एकादशी और ये है आठ की एकादशी है, लेकिन इसके साथ तिल द्वादशी भी आठ की है दोस्तों। नौ की त्रयोदशी, दस की चतुर्दशी, ग्यारह की मौनी अमावस्या है, बारह की एकम, तेरह की द्वितीय, चौदह की तृतीय, पंद्रह की तिल चतुर्थी है और सोलह की पंचमी, बसंत पंचमी भी और पंचमी है, और सत्रह की मंदार छठी है, अठारह की शीतला छठी है, उन्नीस की अचला संपत्ति है, सप्तमी है, बीस की अष्टमी है, इक्कीस की महानंदा नवमी है, नवमी है कहने का मतलब, और जो बाईस की है दसवीं, तेईस की जया एकादशी, और 24 की भीष्म द्वादशी, 25 की त्रयोदशी, 26 की चतुर्दशी और 27 की जो हमारी है यह हमारी पूर्णिमा पड़ जाएगी 27 तारीख की, और 28 की हमारी एकम है। तो दोस्तों अब ये मैंने आपको बता दिया है। अब मैं आपको छोटा-छोटा बता देता हूँ कि पूर्णिमा एक है 27 तारीख की, मावस है 11 तारीख की, सकरात है 12 की, एकादशी 7, 8 और 23 तीन दिन की है, चतुर्थी है हमारी 15 तारीख की, और प्रदोष व्रत है 9 और 24 तारीख का, मतलब दो पड़ रही है प्रदोष व्रत। पंचक है 11 फरवरी रात्रि 2:09 से 16 फरवरी रात्रि 8:52 तक है दोस्तों। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं मैंने आपको फरवरी माह फरवरी 2021 में आने वाले सारे व्रत, त्यौहार, जयंती या कौन सा दिन एकादशी वगैरह ये जो कब कब है, ये जानकारी आपको अच्छे से दे दी होगी। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स जो भी रिलेटिव वगैरह हैं उनके साथ इसे शेयर करें, और चाहे उनके साथ ना करें लेकिन अपने जो बुजुर्ग वगैरह हैं घर के उनके साथ भी ज़रूर करें इसको शेयर, ताकि क्योंकि उनको सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है इन चीज़ों की। जो धार्मिक लोग होते हैं या बुजुर्ग वगैरह होते हैं हमारे घर में कि कब एकादशी है कब पूर्णिमा है, तो आजकल अगर मोबाइल है, मोबाइल पे बैठे बैठे ही आप इसे पता लगा सकते हैं दोस्तों इस, इस, इस मेरी वीडियो से। और कमेंट बॉक्स में आपकी जो भी, जो भी राय हो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं। और इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सकें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।